जी, अस्सलाम वालेकुम। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने लाइबिलिटीज़ डिस्कस की थी। हमने देखा था कि जनरली लाइबिलिटीज़ में accounts payable, notes payable, payroll liabilities, unearned revenue और फिर हमने नोट्स पेएबल की लॉन्ग टर्म नोट्स पेएबल जो कि इंस्टॉलमेंट्स में पे होते हैं। बेसिकली हमने मैकेनिज़्म देखा था कि जब हम लोन को इंटरेस्ट के साथ पे करते हैं तो कैसे हम उसका टेबल बनाते हैं और कैसे जब हम एक फ़िक्स पेमेंट जिस तरह आप लोगों ने जनरली देखा है कि हम लोग जब लीज़ फाइनेंसिंग कराते हैं, गाड़ियाँ, गाड़ी बैंक से फाइनेंस कराते हैं तो ऑलमोस्ट वहाँ पे भी यही होता है कि आपको शुरू में पता होता है कि आपने लोन की अमाउंट में बैंक से कितने पैसे लिए हैं और फिर आपकी एक फ़िक्स जो है, जिसको हम अपनी टर्म्स में किस्त कहते हैं, लीज़ पेमेंट होती है बेसिकली। हम, हमारी एक फ़िक्स किस्त है कि यार हमने एक कोरोला गाड़ी जो है वो बैंक से फाइनेंस कराई है, कुछ पैसे हम खुद दिए और कुछ डाउन पेमेंट में और कुछ पैसे बैंक ने दिए, लेट से ट्वेंटी फाइव लैक्स बैंक ने दिए। अब उसके बाद आपकी बैंक ने अपनी कैलकुलेशन करके डिसाइड कर दिया कि हर महीने आप बैंक को पचास हज़ार की पेमेंट करोगे। अब आपने लेट से पाँच साल आपने हर महीने पचास हज़ार की पेमेंट करनी है। अब ये जो हर महीने पचास हज़ार की या साठ हज़ार की जो भी अमाउंट है आपने पे करनी है, ये साठ हज़ार जो आप दे रहे हो इसके दो कंपोनेंट्स हैं। एक जो हमने ओरिजिनली लोन लिया है पच्चीस लाख या तीस लाख जितना भी है, और एक तो उसका कुछ हिस्सा वापस जा रहा है और एक उस लोन को इस्तेमाल करने का इंटरेस्ट। तो वो हमने पिछली बार बड़ी डिटेल में डिस्कस किया था कि हर रीपेमेंट के साथ अब हम कुछ ओरिजिनल प्रिंसिपल का रीपे करते हैं जो कि वो पच्चीस लाख में से है, और कुछ हम जो है उसका इंटरेस्ट पे करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हर जो हर महीने की जो पेमेंट है उसमें से इंटरेस्ट कौन सा है और प्रिंसिपल रीपेमेंट कौन सी है। तो हमने पिछली बार भी डिस्कस किया था कि सबसे पहले आपका इंटरेस्ट निकलेगा, क्योंकि बैंक कहता है भाईजान पहले तो मुझे मेरा इंटरेस्ट दो, उसके बाद कोई और बात करना। तो इंटरेस्ट की रीपेमेंट के बाद जितनी अमाउंट बचती है वो आपकी प्रिंसिपल रीपेमेंट कहलाती है। तो ये आपका एमोर्टाइजेशन टेबल है। जनरली एग्जाम वगैरह में ज़रूर इसका इसका क्वेश्चन आता है, तो इसको आप लोग ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। और अगर किसी को कोई इशू है, क्वेश्चन पूछना चाहता है, तो वो मेरे से व्हाट्सएप पे डिस्कस कर सकता है। अब आगे चलते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं एक और टाइप ऑफ लाइबिलिटी जिसको हम कहते हैं बॉन्ड्स। तो लाइबिलिटी है तो बॉन्ड्स पेएबल होते हैं।
अब बॉन्ड्स पेएबल जो हैं वो जिस डेट ही है ये भी, लेकिन bonds usually involve the borrowing of a large sum of money called principal. मतलब जो अब पहले अगर आपकी छोटी ज़रूरियात हैं तो आप बैंक से पैसे ले सकते हो, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए, बड़ी अमाउंट चाहिए जो कि शायद बैंक्स के लिए देना पॉसिबल नहीं है, तो फिर आप क्या करते हो, बॉन्ड्स इशू करने की तरफ जाते हो और बड़ी अमाउंट्स बोरो करने के लिए बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं। अच्छा, the principal is usually paid back as a lump sum at the end of the bond period. अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा फ़र्क है ट्रीटमेंट में। पिछली जो हमने एग्जांपल देखी थी उसमें हम एक लोन लिया हमने 25 लाख का, पाँच साल के लिए लोन था, हमने पाँच सालों में उसको ऐसे रीपे किया कि हर महीने या हर साल हम कुछ इंटरेस्ट की अमाउंट पे कर देते थे और कुछ जो है वो हम प्रिंसिपल की पेमेंट रीपेमेंट कर दिए कर देते थे। तो आहिस्ता आहिस्ता हमारा कर्जा कम होता जाता था और जब हमारा कर्जा कम होता जाता था तो हर बार हमारा इंटरेस्ट जो होता था वो भी चेंज होता था। और वो हमारी पुराने वाली बात कि with every payment the interest component decreases whereas the principal repayment increases, क्योंकि आपकी रीपेमेंट तो फिक्स थी लेट से पचास हज़ार, तो शुरू में आपका कर्जा ज़्यादा होता था तो इंटरेस्ट जो है वो ज़्यादा होता था। फिर आपकी आहिस्ता आहिस्ता चूँकि हर पेमेंट के साथ आप कुछ ना कुछ ओरिजिनल अमाउंट में से भी वापस कर रहे होते थे तो आपका प्रिंसिपल जो है वो भी कम होता जाता था। तो हर अगली पेमेंट पे चूँकि उधार की अमाउंट कम होती जाती थी तो आपका इंटरेस्ट एक्सपेंस जो है वो हर पेमेंट में कम होता जाता था। लेकिन बॉन्ड्स इस तरह काम नहीं करते। बॉन्ड्स में क्या है, आप ओरिजिनली एक बार पैसे जो है वो ले लेते हो और फिर उसके बाद जब आप उसके बाद आप जितनी देर के लिए आपने, अच्छा bond general bond generally long term होते हैं, पाँच दस पंद्रह बीस साल, तो जनरली आप उस दौरान जिस टाइम आपके आपने बॉन्ड इशू किया होता है आप प्रिंसिपल रीपेमेंट नहीं करते। बॉन्ड्स में जो ओरिजिनल अमाउंट है वो एंड पे एज अ लमसम, मतलब इकट्ठी, अगर आपने पाँच अरब के बॉन्ड्स इशू किए हैं तो जब वो मेच्योर होंगे पाँच साल दस साल बीस साल के बाद, तो आपने वो पाँच अरब जो है वो पूरे का पूरा इकट्ठा वापस करना है। ये तोड़ तोड़ के जिस हमने पिछली एग्जांपल में देखा, हर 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 लीज पेमेंट के साथ जिस तरह हम वहाँ पे कुछ ना कुछ प्रिंसिपल पे कर देते थे, बॉन्ड में ऐसा नहीं होगा। फिर individual individual bonds are often denominated with a par value और face value of one thousand dollar. ये यूएस की बुक है तो यूएस के बारे में जनरली बेसिकली ये क्या कह रहा है कि पाकिस्तान में बॉन्ड्स जो हैं वो छोटी अमाउंट्स के भी हैं, पाँच सौ हज़ार, पाँच हज़ार, फिर बड़े बॉन्ड्स बड़े बॉन्ड्स हैं जो चालीस हज़ार पच्चीस हज़ार, पंद्रह हज़ार। पाकिस्तान ने अभी रिसेंटली जो हमारा सबसे बड़ा बॉन्ड था वो चालीस हज़ार रुपये का एक बॉन्ड था, वो उन्होंने ख़त्म कर दिया है और उस आ, मतलब छोटी डिनोमिनेशंस के बॉन्ड्स कर दिए हैं। वो कभी मौका मिलेगा तो उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान ने चालीस हज़ार के बॉन्ड को क्यों आ, काम किया है। खैर एनीवेज ये तो हमारी लोकल की बात है ना, इंटरनेशनल जब हम बात करते हैं या जनरली, बट फेस वैल्यू उस वैल्यू को कहते हैं जो उस बॉन्ड के ऊपर छपी हुई होती है। मतलब जो हम अपने इन्वेस्टर को देते हैं और इन्वेस्टर को जो देते हैं उसके ऊपर लिखा होता है, लेट से इसी एग्जांपल को ले लें कि वन थाउजेंड डॉलर का बॉन्ड है। इसका मतलब है कि जब वो बॉन्ड मेच्योर होगा तो वो इन्वेस्टर या जो आपका जो बंदा जो बॉन्ड खरीद रहा है वो आपको वो बॉन्ड वापस करेगा और हज़ार डॉलर या जो भी उसके ऊपर फेस वैल्यू है, पार जो उसके ऊपर अमाउंट लिखी हुई है वो हमने उसको वापस करनी होगी एंड पे लमसम अमाउंट के तौर पे। अच्छा जी, अब बॉन्ड्स की क्या, जिस तरह लीज में हमारी चीज़ें थी इंपॉर्टेंट थी, एक हमारी पीरियड इंपॉर्टेंट था, इंटरेस्ट रेट इंपॉर्टेंट था और ये सारी चीज़ें। अब बॉन्ड्स का क्या है? Bonds usually carry a stated rate of interest also called a contract rate. Basically जब आप बॉन्ड इशू करते हो तो हम एक तो बॉन्ड के ऊपर उसकी फेस वैल्यू लिखी होती है कि वो बॉन्ड कितने का है, मतलब उस बॉन्ड के अगेंस्ट कंपनी कितने पैसे, जो कंपनी बॉन्ड इशू कर रही है वो उस कंपनी के अगेंस्ट कितने पैसे मांग रही है, तो वो आपकी फेस वैल्यू या पार वैल्यू कहलाती है। और दूसरी चीज़ है कि उस बॉन्ड के ऊपर वो कंपनी इंटरेस्ट कितना देने को तैयार है, कॉन्ट्रैक्ट उसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट रेट, मतलब कंपनी क्या कॉन्ट्रैक्ट कर रही है कि ये जो आपसे हम हज़ार डॉलर या दो हज़ार या पाँच हज़ार जितने भी पैसे ले रहे हैं वो कितने, उसके अगेंस्ट कंपनी इंटरेस्ट कितना देगी। अच्छा, फिर अगली जो इम्पोर्टेंट बात है वो इंटरेस्ट की पेमेंट कैसे होगी। बॉन्ड्स में जनरली जो पेमेंट होती है वो interest is normally paid semi annually, मतलब साल में दो बार आप इंटरेस्ट की पेमेंट करते हो। हर छः महीने के बाद आप जितना इंटरेस्ट बना होता है आप वो पे कर देते हो, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपकी पेमेंट होगी वो सिर्फ इंटरेस्ट की होगी, आपका प्रिंसिपल रीपेमेंट नहीं होगी। तो इंटरेस्ट पेमेंट कैसे होगी, इंटरेस्ट कैलकुलेशन कैसे होगी, वही कॉन्सेप्ट तो वही है, प्रिंसिपल अमाउंट ओरिजिनल अमाउंट कितनी थी मल्टीप्लाई बाय स्टेटेड रेट, मतलब इंटरेस्ट रेट कितना है मल्टीप्लाई बाय टाइम। अगर तो लेट से ट्वेल्व परसेंट है तो स्टेटेड रेट ट्वेल्व परसेंट हो जाएगा। चूँकि अगर टाइम आप वन लिखेंगे, इसका मतलब है आपका जो जो इंटरेस्ट एक्सपेंस वन पे निकलेगा वो पूरे साल का होगा। लेकिन चूँकि आप हर छः महीने के बाद सेमी एनुअली पेमेंट कर रहे होगे तो आपका इंटरेस्ट जो है वो वन बाई टू या सिक्स बाई ट्वेल्व मतलब छः हर छः महीने जो छः महीने का आपने वो वही कि टाइम पीरियड जितना भी आपका, जब भी आप इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहे हो तो अगर आप एक महीने का कर रहे हो तो वन ओवर ट्वेल्व हो जाएगा, तीन महीने का कर रहे हो तो थ्री ओवर ट्वेल्व हो जाएगा, सिक्स मंथ्स है तो सिक्स ओवर ट्वेल्व या वन ओवर टू क्योंकि वो हाफ होता है। इसी तरह आप इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे। अच्छा, सिर्फ फ़र्क क्या होगा आपकी पिछली एग्जाम्पल में जितनी बार पेमेंट होती थी हर बार इंटरेस्ट जो है वो दोबारा दोबारा कैलकुलेट होता था। क्यों? क्योंकि हर बार प्रिंसिपल अमाउंट चेंज हो जाती थी। आपकी जो उधार की अमाउंट होती थी, चूँकि कुछ ना कुछ आप उधार वापस करते थे तो हर बार जो है वो उधार की अमाउंट भी कुछ ना कुछ साथ ही चेंज हो जाती थी। लेकिन बॉन्ड्स में चूँकि आप प्रिंसिपल रीपे नहीं करते, जब प्रिंसिपल रीपे नहीं करते तो आपकी जो, जो इंटरेस्ट की अमाउंट है वो फिर एक बार आप कैलकुलेट करते हो तो वो ओवर the twenty years वो हर छः महीने की सेम ही पेमेंट बनती है, जो हर छः महीने के बाद अब आपके जिसने आपके बॉन्ड्स खरीदे हैं उस बंदे को आपकी वो पेमेंट सेम ही एवरी सिक्स मंथ्स रिपीट होती रहेगी। बॉन्ड्स में बॉन्ड्स को इशू कैसे किया जाता है? जब भी कोई कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन बॉन्ड्स इशू करना चाहती है तो बेसिकली बॉन्ड्स जो हैं वो पब्लिक में इशू किए जाते हैं। तो अब कोई भी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन डायरेक्टली तो पब्लिक को जाके अपने बॉन्ड्स नहीं बेच सकती, तो इसमें एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, एक इंटरमीडियरी, एक दरमियान में इंस्टीट्यूशन को की सर्विसेज हायर की जाती हैं और वो बेसिकली उस कंपनी के बिहाफ पे सारी अरेंजमेंट करता है, बॉन्ड्स को प्रिंट करना, उनको एडवर्टाइज करना, उसके अगेंस्ट एप्लीकेशंस कलेक्ट करना, और वो सारा वो उस कंपनी को जो है वो बॉन्ड्स इशू करा करके देता है। उस कंपनी को, इंटरमीडियरी को, मतलब वो दरमियान की कंपनी को कहते हैं अंडरराइटर। ठीक है, तो बेसिकली किसी अंडरराइटर के ज़रिए जो है वो बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं। Bonds can be sold on organised securities and exchanges. Basically Pakistan में तो इतनी ऑर्गेनाइज्ड बॉन्ड की एक्सचेंज नहीं है, लेकिन जो है वो बॉन्ड जो हैं वो जब एक बार कंपनी बेच देती है तो उसके बाद आगे जाके लोग आपस में उसकी ख़रीदो फरोख्त कर सकते हैं। डेवलप कंट्रीज़ में जिस तरह हमारी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे कंपनीज के शेयर्स बिकते हैं, उस तरह वहाँ पे बॉन्ड मार्केट्स भी एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है। और फिर bond prices are usually quoted as a percentage of the face amount. अच्छा, अब ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है और इसको हम आगे जाके डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। मैंने क्या कहा था कि एक बॉन्ड के ऊपर जो है वो फेस वैल्यू लिखी होती है, फेस वैल्यू या पार वैल्यू, ठीक है। एक हज़ार डॉलर का बॉन्ड जो है उसके ऊपर लिखा होगा वन थाउजेंड डॉलर्स। अब वो वन थाउजेंड डॉलर्स जो है वो उसकी फेस वैल्यू है। फेस वैल्यू, पार वैल्यू, वो वैल्यू जिसके ऊपर छपी हुई है। अच्छा, अब मज़े की बात ये, आगे जाके हम डिटेल में ये देखेंगे और उसकी वजह भी बताएंगे, लेकिन अब ज़रूरी नहीं है कि जब मार्केट में आप जाएं तो आप वो आपका इन्वेस्टर या वो जो जो आपका जो बंदा बॉन्ड ख़रीदना चाहता है वो उतने ही अमाउंट के ऊपर रेडी भी हो उस बॉन्ड को ख़रीदने पे। मतलब अगर आपने उसके ऊपर लिखा हुआ है हज़ार डॉलर, तो अब ज़रूरी नहीं है कि वो हज़ार डॉलर में ही बिके, कंपनी को उसके अगेंस्ट हज़ार डॉलर ही रिसीव हो। तो वो हज़ार डॉलर से ज़्यादा भी हो सकते हैं, हज़ार डॉलर से कम भी हो सकते हैं। इसका मतलब है कुछ परसेंटेज ऊपर हो सकती है या कुछ परसेंटेज नीचे हो सकती है। क्यों ये ऐसा क्यों होता है कि हम बड़ी डिटेल में आगे जाके डिस्कस करेंगे, लेकिन हम ये कहते हैं कि परसेंटेजेस में डिस्कस करने का मतलब है अगर एक बॉन्ड हंड्रेड परसेंट पे बिक रहा है ना, इसका मतलब है जो उसकी ऊपर वैल्यू लिखी हुई है हंड्रेड परसेंट वही वैल्यू पे वो मार्केट में बिक रहा है। मतलब हज़ार डॉलर का बॉन्ड जो है वो हज़ार रुपये में ही मार्केट में बिक रहा है। ऑन the other hand वो हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा पे भी बिक सकता है और हंड्रेड परसेंट से कम पे भी बिक सकता है। अगर एक बॉन्ड जो है हम कह रहे हैं कि जी मार्केट में बिक रहा है हंड्रेड एंड टू पे, इसका मतलब है अपनी ओरिजिनल वैल्यू, अपनी फेस वैल्यू से टू परसेंट एक्स्ट्रा ऊपर मिल रहे हैं। मतलब हज़ार डॉलर का बॉन्ड जो है उसके ऊपर छपा हुआ हज़ार डॉलर है, लेकिन मार्केट में वो एक हज़ार बीस डॉलर का बिक रहा है। इसी तरह अगर एक बॉन्ड 98 परसेंट पे बिक रहा है, इसका मतलब है वो बॉन्ड जो है वो हज़ार डॉलर का है, लेकिन वो मार्केट में जब हम जाएंगे तो उसके हमें मिलेंगे नौ सौ अस्सी डॉलर। ठीक है, अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? ये हज़ार डॉलर के बजाय जब एक हज़ार बीस का बिकता है या नौ हज़ार नौ सौ अस्सी का बिकता है, तो इन दोनों के कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, हमने उसकी अकाउंटिंग कैसे करनी है, ये सारी चीज़ें हम आगे जाके बड़ी डिटेल में देखेंगे। लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि bond prices are quoted in percentages. Hundred percent का मतलब है जो फेस वैल्यू है उसी पे बिक रहा है, हंड्रेड परसेंट से ऊपर बिक रहा है इसका मतलब है फेस वैल्यू से ऊपर बिक रहा है, हज़ार रुपये हज़ार डॉलर से ऊपर बिक रहा है। अगर फेस वैल्यू हंड्रेड परसेंट से कम है, ninety eight percent, ninety seven percent, तो इसका मतलब है अपनी फेस वैल्यू से कम पे बिक रहा है।
The different types of bonds होते हैं जिसको हम मॉर्गेज बॉन्ड्स कहते हैं, डिबेंचर बॉन्ड्स कहते हैं, कन्वर्टेबल ई बॉन्ड्स कहते हैं, जंक बॉन्ड्स कहते हैं। ये बेसिकली यूएस में इसके जो ज़्यादा बॉन्ड्स की टाइप्स हैं ये वो हैं। मॉर्गेज बॉन्ड्स जनरली जो है वो घरों में जो घरों की लीज वगैरह के लिए जो बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं उनको मॉर्गेज बॉन्ड्स कहते हैं। जंक बॉन्ड्स ऐसे बॉन्ड्स होते हैं जो रिस्की कंपनीज इशू करती हैं। जंक बॉन्ड्स उनमें इंटरेस्ट रेट्स जो वो चूँकि बहुत रिस्की होते हैं तो उनमें रिस्क जो है वो ज़्यादा होता है। तो मतलब different types of terms and conditions की बेसिस के ऊपर जो है वो बॉन्ड्स की डिफरेंट टाइप्स हैं। तो लेकिन इनके पीछे वर्किंग का जो मैकेनिज्म है, कॉन्सेप्ट है, वो सेम ही होता है। एक एग्जांपल देख लेते हैं। कहते जी on January first 2007 Rocket Corporation issues 1.5 million of 12% 10-year bonds payable. Interest is payable semi-annually each July 1st and uh, January 1st. अब ये बेसिकली क्या है, ये इस बॉन्ड की टर्म्स एंड कंडीशंस है। कब इशू हो रहा है? फर्स्ट ऑफ जनवरी को। कितनी अमाउंट है, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट कितनी रेज की जा रही है? 1.5 मिलियन, ठीक है, 15 लाख डॉलर्स। इंटरेस्ट के कॉन्ट्रैक्ट रेट क्या है? 12%। कितनी देर का है? 10 ईयर बॉन्ड, ठीक है। इंटरेस्ट कब कब पे होगा? साल सेमी एनुअली होगा, साल में दो बार होगा। इंटरेस्ट जो है क्या होगा? सेमी एनुअली पे होगा, साल में दो बार होगा। कब? जुलाई फर्स्ट को और जनवरी फर्स्ट को। अच्छा, जब ये कहते हैं ना कि जी 1.5 मिलियन का बॉन्ड इशू करें, प्रिंसिपल 1.5 मिलियन है, 1.5 एक बॉन्ड की फेस वैल्यू 1.5 मिलियन नहीं है, एक बॉन्ड की फेस वैल्यू 1000 डॉलर्स ही है, ठीक है। लेकिन टोटल जो प्रिंसिपल रेज किया जा रहा है वो 1.5 मिलियन, 15 लाख डॉलर रेज किए जा रहे हैं। अच्छा, अब जो चीज़ें हैं वो हमें जो समझने की ज़रूरत है कि अब जब बॉन्ड्स की बात है, पहले ये कि हमारी सबसे पहले एंट्री क्या होगी फर्स्ट ऑफ जनवरी को, जब हम ये 15 मिलियन का लोन ले रहे हैं तब क्या एंट्री होगी। फिर दूसरा, ये छः महीने गुजरने के बाद जब हम इंटरेस्ट की पेमेंट करेंगे तो तब क्या एंट्री होगी। और फिर, फिर चूँकि जैसा मैंने बॉन्ड में कहा कि फिर चेंज नहीं होता, 10 साल फिर वही एंट्री रिपीट होती रहेगी और फिर 10वें साल जाके हमने आखिरी इंटरेस्ट की भी पेमेंट करनी है और ओरिजिनल अमाउंट भी वापस करनी है। तो हमने ये देखना है कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी को जब हम लोन ले रहे हैं तब क्या एंट्री है। दस साल हर छः महीने के बाद जुलाई फ़र्स्ट और जनवरी फ़र्स्ट को क्या एंट्री करेंगे? और फिर finally twentieth year tenth year या लास्ट ईयर में जाके आखिरी पेमेंट कैसे होगी? तो पहली तो सिंपल सी है। फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी को हम लोन ले रहे हैं, पंद्रह million one point five million cash हमारे पास आ रहा है, कैश एसेट है, इंक्रीज होगा, डेबिट हो जाएगा। ऑन the other hand पंद्रह वन पॉइंट फाइव मिलियन की लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है तो बॉन्ड्स पेएबल है, बॉन्ड्स पेएबल 1.5 मिलियन से क्रेडिट हो जाएगा। तो आपकी जनवरी फ़र्स्ट की एंट्री सिंपल सी है, ठीक है। हमें कैश आया, क्यों आया? क्योंकि हमने बॉन्ड इशू किया, लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी भी रिकॉर्ड होगी, एसेट भी रिकॉर्ड हो गया। अब पहली इंपॉर्टेंट चीज अगली आई कि जी फ़र्स्ट ऑफ़ जुलाई को जब छः महीने गुजर गए हैं, जब छः महीने गुजर गए हैं तो हमने छः महीने के बाद क्या करना है, हमने हर छः महीने इंटरेस्ट पे करना है। अब पहली बात कितना है, वही हमारा प्रिंसिपल कितना था 1.5 मिलियन, इंटरेस्ट रेट क्या है 12 परसेंट, तो और अगर टाइम पीरियड वन मतलब 1.5 मिलियन को 12 परसेंट से मल्टीप्लाई करें तो आपका बनता है वन लाख एटी थाउज़ेंड। लेकिन वन लाख एटी थाउज़ेंड है एक साल का, बारह महीने का इंटरेस्ट। हम कैलकुलेट कर रहे हैं इस वक्त छः महीने का, तो एक लाख एक लाख अस्सी हज़ार पूरे साल का था। अब आपने उसको टू पे डिवाइड कर दिया तो इंटरेस्ट एक्सपेंस जो है वो सिक्स मंथ्स का नाइन्टी थाउज़ेंड, तो इंटरेस्ट एक्सपेंस नाइन्टी थाउज़ेंड से डेबिट, कैश नाइन्टी थाउज़ेंड से क्रेडिट। अब आपकी अगले दस साल एवरी सिक्स मंथ्स यही एंट्री रिपीट होनी है, चूँकि प्रिंसिपल चेंज नहीं होना तो इंटरेस्ट एक्सपेंस भी चेंज नहीं होना। हर छः महीने के बाद आप जिसने आपने बॉन्ड खरीदे हैं आपके, आप उसके पास जाओगे, आप उसको कहोगे ये जी तुम्हारे 1.5 मिलियन मेरे पास हैं, इस छः महीने का इंटरेस्ट ये नाइन्टी थाउजेंड तुम लो और तुम्हारे 1.5 मिलियन दस साल के बाद तुम्हें वापस मिल जाएँगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अगर जिसने मुझे बॉन्ड बेचा हुआ है, लेट से आपने ये सारे का सारा 1.5 मिलियन का बॉन्ड जो है वो आपने इशू किया, मैंने कंपनी, मैं एज अ कंपनी मैंने इशू किया, आपने सारे के सारे खरीद लिए। इसका मतलब क्या है, आपने 1.5 मिलियन का लोन मुझे दिया और उसके अगेंस्ट बॉन्ड्स खरीद लिए। मैंने आपको लिख के दिया ये आपके ये आपके 1.5 मिलियन मैं आपको 10 साल में वापस करूंगा और मैं आपको हर साल जो है इस पे 12 परसेंट इंटरेस्ट दूंगा। आपने कहा ठीक है। आपके पास ये पैसे फालतू थे, आपने मुझे इशू कर दिए। आप, मैंने आपको कहा कि जी 10 साल बाद आपको मिलेंगे, आपने कहा मुझे कोई मसला नहीं है, मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है, आप मुझे आप, मैं बॉन्ड खरीद लेता हूँ। अब क्या हुआ कि जी अब इस बॉन्ड की डेट ऑफ मैच्योरिटी क्या है, 2007 में इशू हुआ था, 10 साल का है, तो 2017 में जाके ये वापस होना है, ठीक है। टाइम टू मैच्योरिटी है 10 इयर्स और कॉन्ट्रैक्ट रेट क्या है 12%। अच्छा, एक दो साल गुजरे और एक दो साल गुजरने के बाद आपको पैसों की ज़रूरत पड़ गई, आपका नहीं ख्याल था आपको ज़रूरत पड़ेगी, आप मेरे पास वापस आ गए, यार मुझे तो मेरे पैसों की ज़रूरत पड़ गई है, तो आप एक काम करो, मुझे 1.5 मिलियन मेरा वापस दे दो, ये अपने बॉन्ड जो आपने मुझे इशू किए थे ये ले लो, बाकी मुझे आगे इंटरेस्ट ना देना। अच्छा, अब मैं कहता हूँ यार ऐसे कैसे, आपने मुझसे दस, हमने 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट किया था, मैंने वो दस लाख, दस साल के हिसाब से वो पैसे इन्वेस्ट किए हैं, प्लांट लगाया है, मशीनरी लगाई है, मैं आपको एक साल डेढ़ साल के बाद कैसे पैसे वापस कर दूँ? हमारा कॉन्ट्रैक्ट 10 साल से था, 10 साल का है, सॉरी आप 10 साल के बाद ही आना और 10 साल के बाद आप जो है वो आ, मैं आपको पैसे वापस करूँगा। अब आपको मजबूरी है, आपको तो पैसे चाहिए, मैं वापस नहीं कर रहा, कंपनी वापस नहीं कर रही, आप क्या करोगे? आप मार्केट में जाके आप लोग दूसरे इन्वेस्टर्स ढूंढोगे, कोई और बंदा बॉन्ड्स खरीदना चाह रहा हो, उसके पास फालतू पैसे हो, तो क्या है कि जी वो क्या करता है, वो कहता है, आप उसको कहते हो यार देखो तुम किसी और कंपनी के बॉन्ड्स खरीदने जा रहे हो, तुम एक काम करो, तुम मेरे बॉन्ड खरीद लो, तुम्हें बॉन्ड भी मिल जाएगा, मुझे मेरे पैसे भी मिल जाएंगे, क्योंकि कंपनी तो नहीं दे रही। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या अब आपका बॉन्ड, हर बॉन्ड के ऊपर हज़ार डॉलर लिखा हुआ है और टोटल जो पैसे आपने लिए हैं पंद्रह लाख के, अब वो आपके, आपको पंद्रह लाख रुपए दे देगा, fifty one point five million dollar दे देगा। अब यहाँ पे वो बात आएगी कि ज़रूरी नहीं है कि बॉन्ड जो है वो उतनी ही वैल्यू पे बिके जितनी वैल्यू उसके ऊपर लिखी हुई है। अब वो क्या कहेगा, अच्छा ठीक है मैं ले, मैं लेना चाहता हूँ बॉन्ड, लेकिन ऑब्वियसली वो उसके लिए इमटीरियल है कि उसके ऊपर लिखा क्या हुआ है। वो क्या करेगा, वो अपनी कैलकुलेशन करेगा, वो देखेगा कि इस बॉन्ड की प्रेजेंट वैल्यू क्या है, आज अगर उस बॉन्ड की वैल्यू निकाले तो वो कितनी बनती है, प्लस अगर कोई इंटरेस्ट अक्रूड है, मतलब जिस तरह हमने कहा ना ये इंटरेस्ट मिला करेगा फर्स्ट ऑफ जनवरी को और फर्स्ट ऑफ जुलाई को, तो लेट से ये बंदा जो है फर्स्ट ऑफ जून को कह रहा है कि जी मैं अपना ये बॉन्ड बेचना चाहता हूँ, तो अब वो जो अगला बंदा खरीद रहा है उसको क्या मिलेगा, उसको एक तो ये बॉन्ड मिलेगा। दूसरा, चूँकि अभी छः महीने नहीं हुए, कंपनी अपनी बात से नहीं हिलेगी, चाहे वो जो मर्जी हो, उसने ये कहा हुआ है वो हर छः महीने के बाद इंटरेस्ट देगा। तो आज बेशक पाँच महीने गुजर गए हैं और आप बॉन्ड बेचना चाहते हो किसी और को, तो कंपनी आपको पाँच महीने का इंटरेस्ट नहीं देगी। कंपनी कहेगी भाईजान छः महीने, जब छः महीने पूरे होंगे, फर्स्ट ऑफ जुलाई आएगी, जो भी मालिक होगा हम उसको इंटरेस्ट की पेमेंट कर देंगे। इसका मतलब है जो हमारा बॉन्ड खरीदेगा उसको जो है वो छः महीने का इंटरेस्ट मिलेगा। अब वो इंटरेस्ट किस चीज़ का है? वो इंटरेस्ट है कि कंपनी ने हमारे पैसे इस्तेमाल किए। अब जनवरी से लेके यकम जून तक जो चार महीने पाँच महीने गुजरे हैं, पाँच महीने ये पैसे किसके थे? आपके थे। इसका मतलब है इसके इंटरेस्ट के ऊपर हक किसका है? आपका है। लेकिन चूंकि आप अभी बॉन्ड बेच रहे हो और वो अगले बंदे को मिलेगा, अब वो पैसे उसके उसके पैसे तो सिर्फ एक कंपनी आखिरी एक महीना या डेढ़ महीना या दो महीने इस्तेमाल करेगी। इसका मतलब है जब वो बॉन्ड खरीद लेगा उसके बाद वाला इंटरेस्ट का हक तो उसका है, लेकिन उससे पहले वाला इंटरेस्ट का हक किसका था? पुराने ओनर का। अब जब वो पुराना ओनर बेचेगा, जाहिर बात है उसे पता है कि ये पैसे नए ओनर को मिल जाने हैं, तो वो क्या करेगा, अच्छा ठीक है तुमने मेरे पंद्रह लाख के बॉन्ड की प्रेजेंट वैल्यू ये निकाली है, एक तो तुम मुझे ये दो, दूसरा अभी एक महीने के बाद तुम्हें छः महीने का इंटरेस्ट मिल जाना है, जिसमें से एक महीने का तो तुम्हारा होगा, पाँच महीने वाला इंटरेस्ट तो है वो मेरा हक था, लेकिन मिलेगा तुम्हें। तो ये जब बेच रहा होगा तो वो अपने पैसे एडवांस में अपनी प्राइस में ऐड कर देगा, ठीक है। तो इस तरह सेलिंग प्राइस डिसाइड होती है। तो अब वो बॉन्ड जो है वो हज़ार रुपये से ऊपर भी बिक सकता है, हज़ार रुपये से नीचे भी बिक सकता है। ये प्राइस ऊपर कब जाती है या नीचे कब आती है, इसको हम अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे।